सरल संस्कृत शिक्षणे भवतां स्वागतम। सरल संस्कृत शिक्षण में आप सभी का स्वागत है। सरल संस्कृत शिक्षण के इस भाग में हम संधि पढ़ेंगे। बहुत ही दिनों से बच्चों का आग्रह था, शिक्षार्थियों का आग्रह था कि संधि के ऊपर एक वीडियो बनाएं, तो इसलिए हम आज आपके सामने लाए हैं संधि ही। संधि इसका मतलब क्या है? वर्ण विकारः एव संधि। वर्ण विकार ही संधि है। दो वर्ण मिलकर एक या दोनों वर्णों में परिवर्तन आ जाता है, तब उसे संधि कहा जाता है। उदाहरण के लिए धन प्लस अर्थी, इस स्थिति में धन ये पूर्व पद है और अर्थी उत्तर पद है। पूर्व पद के अंतिम वर्ण क्या है? न, मतलब यहाँ अकार है और उत्तर पद के पूर्व वर्ण अ है। यदि दोनों वर्णों को अलग-अलग करके लिखते हैं तो धन अ प्लस अ प्लस र्थी होता है। यदि अ प्लस अ मिलाते हैं आ बन जाता है। धन प्लस आ प्लस र्थी, इस स्थिति में यदि इसको मिलाएंगे तब धनार्थी शब्द बनेगा। इसे हम संधि कहते हैं। संधि में मुख्य रूप से तीन प्रकार है। संधि त्रिधा विभज्यते। There are three types in sandhi. स्वरसन्धिः, व्यंजनसन्धिः, विसर्गसन्धिः। आइए हम स्वरसन्धि का अर्थ जानेंगे। स्वरसन्धिः यत्र द्वयोः स्वरयोः संयोगः भवति तत्र संधिकार्यं भवति। तदा क्वचित् एकस्य वर्णस्य स्थाने आदेशः भवति, क्वचित् द्वयोः वर्णयोः स्थाने। इसका मतलब यह है, यदि दो स्वरों का संयोग होता है उसे स्वर संधि कहा जाता है। कभी एक ही वर्ण की जगह दूसरा वर्ण का आदेश होता है और कभी दोनों वर्णों की जगह। तो फिर स्वर संधि में कितने प्रकार हैं? स्वर संधौ अनेके प्रकाराः सन्ति। There are many types in swarasandhi. दीर्घसन्धिः, गुणसन्धिः, वृद्धिसन्धिः, यण्सन्धिः, अयादिसन्धिः। इसके अलावा भी पूर्वरूप संधि है, प्रकृति भाव संधि है। तो हम मुख्य रूप से ये पांच प्रकार पढ़ेंगे। उसमें हम पहले दीर्घ संधि पढ़ेंगे।
दीर्घ संधि। अ, इ, उ, रि ह्रस्व अथवा दीर्घ वर्णानां समानवर्णे परे द्वयोः वर्णयोः स्थाने एकस्य दीर्घस्वरस्य आदेशः भवति। अयमेव दीर्घसन्धिः। अ, इ, उ, रि ह्रस्व या दीर्घ वर्णों के बाद यदि समान वर्ण आते हैं तो दोनों वर्णों के स्थान में एक ही दीर्घ स्वर आता है, वह है आ, ई, उ, री। इन वर्णों का आदेश होता है, तो इसे हम दीर्घ संधि कहते हैं। इनके नियम क्या-क्या है, क्या-क्या रूल्स है, तो हम ये पढ़ेंगे। पूर्व पद का अंतिम स्वर और उत्तर पद का जो पूर्व स्वर मिलके आदेश स्वर आ जाता है। मतलब अ अथवा आ के बाद अ अथवा आ रहे तो आ, ई अथवा ई के बाद ई अथवा ई रहे तो ई, उ अथवा उ के बाद उ अथवा उ रहे तो उ, और री के बाद री रहे तो री कार आ जाता है। दीर्घ संधि के ये नियम है और रूल्स एंड फॉर्मूलास है। आइए हम सीधे तौर पर उदाहरण के ओर ले चलते हैं। देखिए, अ अथवा आ के बाद अ अथवा आ रहने का चार पॉसिबिलिटीज बनते हैं, चार संभावनीयता बनते हैं। कैसे? अ प्लस अ, अ की छोटी मात्रा और अ की छोटी मात्रा, अ की छोटी मात्रा और अ की बड़ी मात्रा मतलब आ, बड़ी मात्रा आ प्लस छोटी मात्रा अ, बड़ी मात्रा आ और बड़ी मात्रा आ। ये चार पॉसिबिलिटीज में सिर्फ एक ही अक्षर आता है, वो है आ। इनके उदाहरण भी हम देखेंगे। गुण प्लस अतीतः गुणातीतः, देव प्लस आलयः देवालयः, विद्या प्लस अर्थी विद्यार्थी, विद्या प्लस आलयः विद्यालयः। इकार की भी चार संभावनीयता बनती है, तो वो है E plus E, E plus E, E plus E और ई प्लस ई।
इन चारों पॉसिबिलिटीज में सिर्फ और सिर्फ ई की बड़ी मात्रा आती है, तो उनके उदाहरण ये है: गिरि प्लस इंद्रः गिरीन्द्रः, रवि प्लस ईशः रवीशः, शची प्लस इंद्रः शचीन्द्रः, गौरी प्लस ईशः गौरीशः। और उकार के भी हम उदाहरण पढ़ेंगे। गुरु प्लस उपदेशः गुरूपदेशः, साधु प्लस ऊचतुः साधूचतुः, वधू प्लस उत्साहः वधूत्साहः, वधू प्लस ऊर्मिका वधूर्मिका। और ऋकार के उदाहरण पढ़ेंगे। पितृ प्लस ऋणम पितॄणम, मातृ प्लस ऋणम मातॄणम। इसके साथ साथ हमने बहुत उदाहरणों को देखा और गृहकार्य के रूप में कुछ शब्द यहाँ दिए हैं, उनको आप गृहकार्य के रूप से सॉल्व करें, हल करें। वार्तालापम, अल्पाहारम, उपाहारम, नास्ति, चापमानम, गुणस्याभरणम, योगाभ्यासः, विनापि, उत्तराधिकारम, मरणानन्तरम, रतीशः, सतीशः, कपीन्द्रः, गुरूत्तरम, तवापि। अब तक हमने क्या-क्या देखा, क्या-क्या पढ़ा? पहले संधि, इसका मतलब क्या है हमने पढ़ा, और संधि के विभाग हमने पढ़े, और संधि के विभाग में स्वरसन्धि, उसका मतलब क्या है हमने पढ़ा, और उसके बाद स्वरसन्धि में कौन-कौन सा प्रकार है हमने पढ़ा, और दीर्घ sandhi उसकी परिभाषा और दीर्घ sandhi के उदाहरण हमने पढ़ा। गुण sandhi के उदाहरण, गुण sandhi की परिभाषा के साथ साथ पुनः अगले वीडियो में हम मिलेंगे। तब तक भवतु शुभम मंगलम। धन्यवादः।